Hi guys, good morning all of you. आज हम इस वीडियो में यूपी टेट से संबंधित कुछ अपडेट की जानकारी देंगे आपको। और पहली अपडेट रहेगी देखिए कि आपकी जो परीक्षाओं के लिए उन्होंने कहा था कि इसी महीने में परीक्षा आपकी कराई जाएगी, जल्द से जल्द कराई जाएगी, लेकिन यह एग्ज़ाम आपका इस महीने नहीं हो सकेगा। जैसा कि आप न्यूज़ की कटिंग में देख भी रहे हैं कि यह परीक्षा आपकी इस महीने नहीं होगी, यानी एक महीने के अंदर नहीं होगी। आपका पिछले महीने यह कैंसिल हुआ था पेपर और ये दिसंबर के महीने में एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा। और इस एग्ज़ाम की जो है संभावित तिथि रहेगी वो जनवरी के फर्स्ट वीक में रहेगी। तो चलते हैं, देखिए वीडियो शुरू करते हैं और जानकारी पूरी लेते हैं। जैसा कि देखिए आप ये न्यूज़ पेपर की कटिंग है, इसमें देख रहे होंगे पेपर लीक के बाद निरस्त शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी की एक महीने में होने के आसार नहीं है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय को टीईटी कराने में कम से कम दो महीने लगने का अनुमान है। पेपर लीक से सरकारी की काफ़ी किरकिरी हो चुकी है। देखिए यहाँ ये तो आप समझ ही रहे हैं कि जो सरकार है उसकी किरकिरी तो हुई है, क्योंकि उनकी जो है इस शासनकाल में देखिए बहुत सी परीक्षाएं लीक हुई हैं और रद्द भी हुई हैं, तो इसको लेकर के बहुत ही गंभीर समस्या बनी हुई है। और आपकी दूसरी तरफ जो धरना दे रहे हैं कुछ छात्र, वो उन्होंने ज्ञापन सौंपा है कि टीईटी की परीक्षा पंद्रह दिन के अंदर पूरी करा करके रिजल्ट सहित और अगले सात दिन में नई शिक्षक भर्ती का ज्ञापन दें। इसका उन्होंने ज्ञापन सौंपा है, जिसमें इनमें जो है कुछ मुख्य छात्र हैं जिनके नाम यहाँ अंकित हैं, जैसे पंकज मिश्रा जी, राहुल यादव जी, अभिषेक तिवारी, विनीत मनीष इत्यादि। इसमें जो है ज्ञापन सौंपे इन्होंने। तो उम्मीद है कि यह परीक्षा आपकी जनवरी के माह में होगी, क्योंकि इसमें बहुत ढेर सारे ऐसे कार्य होते हैं जिनमें समय लगता है। जैसे मान लीजिए आपका पेपर कैंसिल हो गया, तो पेपर कैंसिल होने के बाद आपकी नई परीक्षा की कार्य योजना कैसे तैयार करनी है और उसके लिए पेपरों का छपना, मटेरियल बनाना, ये बहुत बड़ी चुनौती है पीएनपी के आगे। तो ये समझ लीजिए कि आपकी परीक्षा विभाग तो बहुत ही जल्द कराने की सोच रहा है, लेकिन परीक्षा कराने के लिए पेपर का बनना और केंद्रों तक पहुंचाना, ये सारी व्यवस्थाएं करना उनके सामने एक बड़ी चुनौती है। उसमें समय तो लगेगा ही लगेगा। और दूसरी ओर आपको पता है टीजीटी पीजीटी के लिए भर्ती पर कार्य चल रहा है और उसमें अध्याचन भी मांगे गए हैं डीआईएस के थ्रू। वो सीधा एक लेटर भेजा है डीआईएस ऑफिस के लिए, डीआईएस के लिए, कि उनसे पूछा गया है कि आपके यहाँ कितनी सीट खाली है, यानी कि अध्याचन में यही मांगा जाता है कितने टीचर्स किस विषय के किस किस जगह खाली हैं, तो उनकी नियुक्ति के लिए रिक्वायरमेंट निकाली जाएगी। तो उसके लिए तैयारियां चल रही हैं। हो सकता है कि आपकी टीजीटी, पीजीटी या एलटी ग्रेड की शिक्षक भर्ती लगभग जनवरी के बाद ही मिल सकती है। यहाँ वैसे सबसे पहले एलटी ग्रेड की शिक्षक भर्ती की आने की आशंका है, क्योंकि वो आई नहीं 2018 के बाद, उसमें तीन साल का गैप भी लग गया है। हो सकता है उसका नोटिफिकेशन आपको भी देखने को मिले। तो इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.